मीडी यानि महाराष्ट्रे इंडर्स्री डेवलोप्मेंट इंस्टिटूट आपके लिए ला रहा है शूलेज मैनुफेक्चिरिंग बिजनेस पर एक इंडर्स्रीयल डॉक्युमेंटरी शूलेज का इस्तेमाल जूतों को टाइट या लूस करने के लिए किया जाता है जिस वज़े से अपने पर शूज में अच्चे से बैठ सके शूलेज ये अलग-अलग रंगों में या शेप में पाए जाते हैं फूट वेर की मांग दिन बदिन बढ़ रही है इस वज़े से शूलेज बनाना ये एक उत्तम व्योसाय साबित हो सकता है रौ माटेरियल्स, कोटन, रियाउन और पॉलिष्टर यान, एसेटेक्ट फिल्म एंड, मेटल स्क्रिप्ट, प्लांट एंड मशनिरीज, शूलेस वाइनिंग मशिन, शूलेस ब्रेडिंग मशिन, टैपिंग मशिन, प्रोसेस सबसे पहले कॉटन या पॉलिष्टर के यान, शूलेस वाइनिंग मशिन को एटेच करते हैं, बाद में कॉटन या पॉलिष्टर यान की एक बाजू बॉबिन पे वाइन्ड की जाती हैं, बाद में लेस की थिकनेस के अनुसार 15-20 बॉबिन ब्रेडिंग मशिन को एटेच क जाते हैं, बाद में ये बॉबिन finns, spiral form में लेपट कर उनके ब्रेड्स बनाए जाते हैं, आगे तैयर हुए ये ब्रेड्स tapping machine में रखे जाते हैं, इन machine में ब्रेड्स के दोनो साइट पे strips लगाके cut किया जाता है, तो इस प्रकार आज हमने shoeless बैनेफेक्टिरिंग बिजनेस पर जानकारी हसिल की। ये बिजनेस शुरू करने के लिए आपको किसी भी प्रकार की एक्सपर्ट अडवाइस की ज़रूरत हो तो आप स्क्रीन पर दिये हुए दोनों वेबसाइट पर विजिट कर सकते हो या नंबर पर संपर्क भी कर सकते हो एसे ही नए नए बिजनेस आइडियाज के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल मीडी उद्योग विश्व को सब्सक्राइब करे और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करे वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेर करना न बोले